दोस्तों, मानसून सीजन से लेके सर्दियों तक जो फूल आप देख रहे हैं ये आपके पौधे में भरा रहेगा। गुड़हल का फूल है ये और इसमें कई सारी वैरायटीज आती हैं। डबल पैटर्न में आता है, सिंगल पैटर्न में। ये हमारा देसी है, इसमें आपको हाइब्रिड भी ढेर सारे कलर ऑप्शंस में मिल जाएंगे। तो इसी में मेरे पास ये रेड है, हाइब्रिड में मेरे पास ऑरेंज है, येलो है। तो कुछ कलर्स मेरे पास अवेलेबल हैं, जो नहीं है उसमें व्हाइट एक कलर था जो मुझे काफ़ी पसंद था और मेरे पास नहीं था। तो मानसून चल रहा है, मैं लेके आया इसे कि इसे रिपोर्ट कर लेंगे अभी। काफ़ी अच्छे से ये पौधा इस समय अपने गार्डन में हम ऐड कर सकते हैं। तो दोस्तों, आज की जो वीडियो है ये हमारे गुड़हल की repoting के लिए, इसके लिए कुछ जरूरी बातें हम करेंगे और कुछ इसकी केयर जो है वो देखेंगे। सबसे पहले हम बात कर लेंगे इसके बारे में, जो सॉइल मिक्स कैसी चाहिए होगी, साथ में पॉट कौन सा हमें सेलेक्ट करना है जिसमें कि गुड़हल का पौधा काफी अच्छे से ग्रो करे और ढेर सारे फूल इसमें आते रहें। इसके बाद इसे लगाना कैसे है, उसमें कंपोस्ट हमें कब देनी है, वाटरिंग कैसे करनी है, सारी चीजों में बात करेंगे। तो वीडियो शुरू करते हैं। तो आइए दोस्तों, एक एक टॉपिक पे हम बात कर लेते हैं कायदे से कि किस तरह से हमें गुड़हल के पौधे को ले आके नर्सरी से रिपोर्ट करना चाहिए, क्या सावधानियां बरतनी चाहिए और कैसे इसकी केयर करनी चाहिए। इस कड़ी में सबसे पहली जो चीज होती है वो होती है दोस्तों गमले का सिलेक्शन। आपको किस गमले में, किस साइज के गमले में और कौन से गमले में गुड़हल को लगाना है। देखिए, गुड़हल एक हैवी फीडर प्लांट होता है, तो इसे आपको कम से कम 12 इंच का गमला देना है जिसमें कि आपको न्यूट्रिशन अच्छे से आप इसमें दे सकें और पौधा की जो रूट्स हैं वो अच्छे से फैल सकें। अब दूसरी चीज, आप अगर मिट्टी का गमला सेलेक्ट करते हैं इस प्रकार से तो वो ज्यादा बेहतर होगा, अपेक्षा कि इस प्रकार से प्लास्टिक पॉट हो या फिर सीमेंटेड पॉट हो। उसमें क्या होता है कि जो मिट्टी की हीट होती है, अंदर मिट्टी की तपन या गर्मी होती है, वो प्लास्टिक पॉट में अंदर और ज्यादा बढ़ जाती है या सीमेंटेड पॉट से बाहर नहीं आ पाती। मिट्टी के पॉट में क्या होता है कि जो हीट होती है इसमें हल्के हल्के छिद्र होते हैं तो उससे बाहर निकल जाती है, तो मिट्टी में एक तरह से कह लीजिए ठंडक बनी रहती है, उतनी ज्यादा हीट नहीं होती है कंपेरिजन की प्लास्टिक या सीमेंटेड पॉट से। अब दूसरी चीज पे बात कर लेते हैं कि इसको हमें लगाना कैसे। तो जिस जैसे देखिए हमने ये 12 इंच का पॉट लिया है, इसमें देखिए नीचे जो ड्रेनेज होल है वो बहुत ही जरूरी है। अगर आपके पॉट में ड्रेनेज होल नहीं है तो आप ड्रेनेज होल जरूर बना लें, बिना ड्रेनेज होल के कभी भी पौधा ना लगाएं। उससे पानी जब बाहर नहीं निकल पाता है तो नीचे मिट्टी वो फंगस पैदा होता है, उससे रूट्स में रूट रॉट होने का खतरा बढ़ जाता है। तो जो ड्रेनेज होल है उसे देखिए इस प्रकार से हम कवर कर देंगे ताकि मिट्टी बाहर ना जाए, सिर्फ हमारा पानी ड्रेन होके बाहर की तरफ निकले। ये पहला प्रोसेस हुआ। दूसरा प्रोसेस दोस्तों, हमारे गार्डन से जो सूखी पत्ती या हरी पत्ती आपको निकलती हैं, आप 1 से 2 इंच की लेयर जो है इस गमले में उस पत्तियों से कवर कर दें। इससे क्या होगा कि जो मिट्टी होती है दोस्तों वो यही पत्तियों के ऊपर रहती है, तो पानी जो हम डालते हैं वो काफी अच्छे से ड्रेन होके नीचे ड्रेनेज होल तक चला जाता है और वहां से बाहर आ जाता है, एक्स्ट्रा एक्सेस वाटर। और दूसरी चीज कि मिट्टी के संपर्क में रहने से ये जो पत्तियां हैं धीरे धीरे डिकम्पोज होती हैं और जब रूट्स हमारी नीचे जाती हैं तो वहां उन्हें न्यूट्रिशन प्रोवाइड करती हैं। तो ये दूसरी चीज जो आपको करनी जरूरी है।
अब आ जाते हैं दोस्तों अपने तीसरे और सबसे मेन टॉपिक पे, गुड़हल के पौधे के लिए हमें मिट्टी कैसी बनानी है। दोस्तों अभी जो मौसम चल रहा है वो रेनी सीजन चल रहा है, इसके लिए जो हमें कंपोजिशन लेना है वो लेना है हमें तीन भाग गार्डन सॉइल, दो भाग जो हम लेंगे इसमें रेत, कंस्ट्रक्शन रेत, और साथ में दो भाग ही हम लेंगे इसमें कंपोस्ट। उसके बाद हम एक भाग लेंगे इसमें नीम खली, साथ में हम मिलाएंगे इसमें कुछ ग्रेनुअल्स ह्यूमिक एसिड के, और एक मुट्ठी हम इसमें यूज करेंगे राख, वुड एश। क्योंकि ये जो मैं चीजें आपको कंपोजिशन बता रहा हूँ, इसमें जो रेत होती है वो मिट्टी को पोरस बनाएगा, पानी बिल्कुल मिट्टी में टिक नहीं पाएगा, नीचे ड्रेन होकर चला जाएगा। जो कंपोस्ट है वो पौधे के लिए न्यूट्रिशन प्रोवाइड करेगा। दूसरी जो हम नीम खली मिला रहे हैं, नीम खली एंटी फंगल, एंटी बैक्टीरियल के साथ साथ ढेर सारे माइक्रो न्यूट्रिएंट्स होते हैं उसमें, तो पौधे के लिए काफी लाभदायक होता है। राख इस मानसून सीजन में आपकी मिट्टी को फंगस से बचाएगा, और जो ह्यूमिक एसिड का हमने ग्रेनुअल्स लिए हुए हैं वो जो है पौधे के रूट्स को अच्छे से ग्रोथ करने में सहायता सहायता करेगा। तो ये सारी चीजों को मिला के हमने ये मिट्टी कंपोस्ट बनाई हुई है, मिट्टी अच्छे से तैयार की हुई है। अब देखिए हमें क्या करना है, जो हम गमला तैयार किए हुए हैं इसको आधा गमला हमें इस मिट्टी से पहले फिल कर लेना है। ये देखिए दोस्तों, आधे गमले को हमने अच्छे से फिल कर लेना है। इसके बाद जो हमारा पौधा है इसे हम जो पॉली बैग में लगा हुआ है इसमें से हम निकाल लेंगे। ये देखिए पूरा पौधा हमारा यहाँ से निकल जाएगा, और आप देख सकते हैं इसमें जो रूट्स हैं काफी अच्छे से बनी हुई हैं। अब आपको क्या करना है, ये जो रूट बॉल है इसको हल्के हाथों से थोड़ा ढीला कर लेना है, ताकि जो रूट्स हैं वो ढीली हो जाएं और नई मिट्टी में, जिस नए सॉइल मिक्स में हम इसे लगा रहे हैं उसमें अच्छे से ये फैल पाएं, अपनी ग्रोथ को और विस्तार दे पाएं। तो इस प्रकार से देखिए हमें हल्के हाथों से इन्हें ढीला कर लेना है, रूट थोड़ा सा एरी हो जाएंगी। तो अब देखिए पूरी रूट बॉल को हमें डिस्टर्ब नहीं करना है, थोड़ी मिट्टी हम ऊपर से हटाएंगे इस प्रकार से, साइड से थोड़ी मिट्टी हटा के, और साइड से देखिए ये रूट हमारी जो है अच्छे से दिखने लगी है इस प्रकार से। अब इस पौधे को हम गमले में रख देंगे सेंटर में, और वापस से जो कंपो मिट्टी सॉइल मिक्स हमने तैयार किया हुआ है इससे कवर कर देंगे। अब देखिए दोस्तों, आधा से ज्यादा हमने रूट बॉल जब कवर कर दिया है तो इसमें अब हमें कुछ चीजें ऐड करनी होंगी। उसमें क्या है, ये है हमारा वर्मी कंपोस्ट। आप काउडंग कंपोस्ट भी यूज कर सकते हैं। मिट्टी में तो हमने कंपोस्ट मिलाई ही थी, यहाँ जो हमारी रूट बॉल है इसके पास हम दो मुट्ठी कंपोस्ट डाल देंगे, और इसके साथ साथ हम करीब एक चुटकी वुड ऐश, अगर आप वुड ऐश नहीं डालना चाहते हैं तो हल्दी पाउडर यहाँ आप स्प्रिंकल कर दें। उसके बाद फिर से मिट्टी से इस पूरी रूट बॉल को कवर कर दें। इससे क्या होगा दोस्तों, जब हमारी रूट नई नई ग्रोथ पे आएगी तो उसे कंपोस्ट मिल जाएगा और पौधा रूट जो है, रूट अच्छे से ग्रोथ करेगी तो साथ में पौधा काफी अच्छे से ग्रोथ करने लगेगा। तो इस प्रकार से देखिए हमने इसे कवर कर दिया पूरे रूट बॉल को। गमला हमेशा जब भी आप भरे मिट्टी से ऊपर से एक इंच कम से कम खाली छोड़े, जिससे कि हम वाटरिंग करें तो पानी बाहर ना जाए। इस प्रकार से हमने इसे कवर कर दिया है। अब आता है इस कड़ी में पौधे की repoting में दूसरा सबसे इंपॉर्टेंट काम जो हमें अभी करना चाहिए। इस प्रकार से देखिए हमने वाटरिंग करने से पहले हमने पानी ले लिया है। इस पानी में हम मिलाएंगे करीब एक चम्मच एप्सम सॉल्ट। एप्सम सॉल्ट दोस्तों मिट्टी की पीएच को भी वैल्यू बैलेंस करता है, साथ में जो पौधे की ग्रोथ होती है उसको बहुत ही अच्छे से बूस्ट करता है। इस एप्सम सॉल्ट के साथ इसमें हम मिलाएंगे करीब पाँच एम एल सीवीड का लिक्विड फर्टिलाइजर। ये दोनों ही चीजें माइक्रो न्यूट्रिएंट्स से भरपूर होती हैं और पौधे की ओवरऑल ग्रोथ के लिए बहुत ही सहायक होती हैं। तो ये दोनों ही चीजों को हम आपस में मिक्स कर लेंगे। करीब एक लीटर पानी में एक चम्मच एप्सम सॉल्ट, पाँच एम एल सीवीड का लिक्विड फर्टिलाइजर मिला के इसे अच्छे से हम मिक्स कर लेंगे। और मिक्स करने के बाद जो पौधा हमने रिपोर्ट किया हुआ है उसको इस प्रकार से दे देंगे। और पौधे को हम अभी रखेंगे शेडेड प्लेस में, जहां डायरेक्ट सनलाइट नहीं आती हो, एक से दो दिन के लिए। दो दिन बाद हम इस पौधे को फुल सनलाइट में डाल देंगे और पौधे में आप ग्रोथ और फूलों की साइज काफी अच्छे से आपको दिखाई देने लग जाएगी। तो दोस्तों अगर वीडियो पसंद आई हो, जानकारी अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक कर दें, शेयर कर दें और नए हैं चैनल पे तो सब्सक्राइब और फॉलो कर दें। बहुत बहुत धन्यवाद।